देखिए, हाल ही में जारी राशन कार्डों के आंकड़ों के अनुसार राज्य में एपीएल परिवारों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है नौ लाख दस हज़ार नौ सौ पच्चीस। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, डिटेल से देखते हैं। तो याद रखना है कि राज्य में जो है कुल राशन कार्डों की संख्या तिहत्तर लाख पच्चीस हज़ार छः सौ इकतालीस है और इसमें सामान्य राशन कार्डों की संख्या वही एपीएल, इनकी जो संख्या है नौ लाख दस हज़ार नौ सौ पच्चीस है, याद रखिएगा। और वहीं अंत्योदय राशन कार्डधारी परिवारों की संख्या चौदह लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ संतानवे और वहीं निःशक्त जन राशन कार्डधारियों की जो है परिवारों की संख्या तेरह हज़ार नौ सौ पचपन, निराश्रित राशन कार्डधारी परिवारों की संख्या है ना अड़तीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे और वह ध्यान दीजिएगा कि प्राथमिकता वाले परिवारों की संख्या उनचास लाख तेरह हज़ार चार सौ तिहत्तर है। ठीक है, तो इतना कुछ है, ध्यान दीजिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में, डाटा है, ठीक है, डाटा वाला प्रश्न है। देखिए, वर्तमान में प्रदेश में कितने राजीव युवा मितान क्लब का गठन कर सफलतापूर्वक संचालित किया जा रहा है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, correct answer option number A है तेरह हज़ार दो सौ बयालीस। ओके, ध्यान दीजिए, तो याद रखिएगा कि वर्तमान में प्रदेश में तेरह हज़ार दो सौ बयालीस राजीव युवा मितान क्लब का गठन कर सफलतापूर्वक संचालित किया जा रहा है और ग्रामीण व नगरीय क्षेत्रों में कुल तेरह हज़ार दो सौ उनहत्तर राजीव युवा मितान क्लब इनका जो है गठन करने का लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, कितना अभी संचालित है और कितना रखा गया है इसको ध्यान दीजिएगा। ओके, चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, फसल एवं राज्य में वर्ष 2022-23 में खरीदी मूल्य प्रति क्विंटल के संबंध में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो नहीं है पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन यहाँ पर है, देख लीजिए। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर है ना ई है, है ना, रागी चार हज़ार प्रति क्विंटल, ये गलत है। ठीक है, डिटेल से देखते हैं, इसको ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। ओके, तो याद रखिएगा दोस्तों कि वर्ष 2022-23 में राज्य सरकार द्वारा मक्का उन्नीस सौ बैसठ रुपये है ना प्रति क्विंटल, सोयाबीन चार हज़ार तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल, कोदो तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल, कुटकी इकतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल और रागी पैंतीस सौ अठहत्तर रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदा गया। ठीक है, और याद रखिएगा कि राज्य में जो है कोदो के समर्थन मूल्य में दो सौ रुपये और कुटकी के जो है समर्थन मूल्य में दो सौ पचास रुपये की वृद्धि की गई है अभी वर्तमान में। और कोदो का समर्थन मूल्य खरीफ 2023 हेतु बढ़ाकर दोस्तों बत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल और कुटकी का जो है समर्थन मूल्य तैंतीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल किया गया है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में इसको। ओके, देखिए, डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना के तहत बीपीएल परिवारों को सालाना कितने लाख रुपए तक निःशुल्क इलाज की सुविधा दी जा रही है? ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है 5 लाख। ओके, ध्यान दीजिएगा। याद रखना है कि डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना मतलब बीपीएल परिवारों को दोस्तों इस योजना के तहत बीपीएल परिवारों को सालाना 5 लाख रुपए एवं एपीएल परिवारों को 50,000 रुपए तक निःशुल्क इलाज की सुविधा दी जाती है। और याद रखना है कि योजना का प्रारंभ 1 जनवरी 2020 को हुआ था। ओके, देखिए मुख्यमंत्री आदिवासी परब सम्मान निधि योजना के तहत कितने रुपए की अनुदान राशि दी जा रही है? ऑप्शन यहाँ पर है, सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है 10,000 रुपये। ओके, ध्यान दीजिएगा। याद रखना है कि 13 अप्रैल को बस्तर के जगदलपुर में भूपेश बघेल ने मुख्यमंत्री आदिवासी परब सम्मान निधि योजना का जो है शुभारंभ किया। और इस योजना के तहत अनुसूचित क्षेत्र के गांवों में जनजातियों के उत्सव त्योहारों के मेला, मड़ई, जात्रा पर्व, सरना पूजा, देवगुड़ी, नवाखाई, छेरछेरा, अक्ती, हरेली आदि उत्सवों त्योहारों संस्कृति को संरक्षित करने के लिए प्रत्येक ग्राम पंचायत को हर साल 10,000 रुपये की अनुदान राशि 2 किस्तों में देने का प्रावधान है। ठीक है, पाँच पाँच हज़ार रुपये, ध्यान दीजिएगा। ओके, चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना का प्रारंभ कब हुआ? तो ऑप्शन यहाँ पर है, सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है 21 मार्च 2023। ओके, ध्यान दीजिएगा। याद रखना है कि वृक्षों के जो है व्यावसायिक उपयोग को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना लागू की गई है। और वहीं याद रखना है कि इस योजना के अंतर्गत राज्य शासन द्वारा 5 एकड़ तक वृक्षारोपण हेतु 100% अनुदान तथा 5 एकड़ से अधिक क्षेत्र में वृक्षारोपण हेतु 50% वित्तीय अनुदान देने का जो है प्रावधान किया गया है। ओके, वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कुल प्राथमिक कृषि साख सहकारी समितियों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर हम ऑप्शन को देखेंगे और करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है दो हज़ार अंठावन। ओके, चलिए देखते हैं। ध्यान दीजिएगा कि राज्य में जो है कुल प्राथमिक कृषि साख सहकारी समितियों की संख्या दो हज़ार अंठावन है। और वहीं याद रखना है कि छत्तीसगढ़ में जो है राज्य सहकारी बैंकों की जो है कुल 326 शाखाएं हैं। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए वर्ष 2021 में छत्तीसगढ़ का अनुमानित लिंगानुपात कितनी है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, देखेंगे। Correct answer option number B है 955। ध्यान दीजिएगा। तो याद रखना है दोस्तों कि वर्ष 2021 में छत्तीसगढ़ का जो है अनुमानित सकल लिंगानुपात 955 है, मतलब हज़ार पुरुषों में दोस्तों 955 जो है महिलाएं हैं। ठीक है, याद रखिएगा कि वहीं 2011 में छत्तीसगढ़ का जो है वास्तविक सकल लिंगानुपात 991 है। याद रखिएगा कि भारत का जो है सकल लिंगानुपात वर्ष 2021 में 900 अनुमानित है और वहीं 2011 में भारत का वास्तविक सकल लिंगानुपात 943 है। ठीक है, तो ये सब है ना डाटा है, ध्यान दीजिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में, है ना, बहुत ही सर्च करके लाया जाता है दोस्तों। ठीक है, लिंगानुपात अगर पहली बार कोई सुन रहे हैं तो याद रखना है, लिंगानुपात प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या को कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ये है देखिए छत्तीसगढ़ में पुरुषों का अनुमानित जीवन प्रत्याशा दर कितनी है? तो 2021 से 25 के मध्य यहाँ पर ऑप्शन है, देखेंगे। और करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है सड़सठ दशमलव दस। ओके, ध्यान दीजिएगा। तो जीवन प्रत्याशा है मतलब है ना, जीने की औसत आयु कितनी है दोस्तों महिलाओं की, पुरुषों की, तो ये यही है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ में दोस्तों पुरुषों का जो है अनुमानित जीवन प्रत्याशा दर कितने है दोस्तों, सड़सठ दशमलव दस है, ठीक है, 2021 से 25 मतलब सड़सठ दशमलव दस महीने, सड़सठ साल और दस महीने पुरुष जो है जी रहे हैं औसत आयु, ठीक है। और वहीं राज्य में महिलाओं का जो है अनुमानित जीवन प्रत्याशा दर सत्तर दशमलव अस्सी है, ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर महिलाओं का जो है औसत आयु ज़्यादा है दोस्तों पुरुषों के मुकाबले, ध्यान दीजिए। और भारत में पुरुषों का जो है अनुमानित जीवन प्रत्याशा दर उनहत्तर दशमलव चालीस है और वहीं भारत में महिलाओं का जो है अनुमानित जीवन प्रत्याशा दर कितने हैं, बहत्तर दशमलव सत्तर है, ठीक है। तो ये सब आपको रखना है याद, पूछा जा सकता है एग्जाम में। ओके, जितने भी डाटा हैं। ओके, चलिए देखिए राज्य में कितने सीटें एसटी अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए आरक्षित है, तो यहाँ पर हम ऑप्शन को देखेंगे और सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है उनतीस, ठीक है, ध्यान दीजिएगा उनतीस। चलिए देखते हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों कि छत्तीसगढ़ में जो है बयालीस में से दस जनजातियों के जो है तीन या उससे ज़्यादा उपनाम हैं और ये उपनाम कई बार सरनेम की तरह जो है इस्तेमाल किया जाता है। और सबसे ज़्यादा उपनाम जो है गोंड में है, ठीक है, गोंड जनजाति में है। और याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ में जो है उनतीस सीट एसटी मतलब अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए जो है आरक्षित है और इसमें चौदह सीटें सरगुजा तो बारह सीटें जो है बस्तर में है। ओके, और छत्तीसगढ़ में गोंड जनजाति समूह की जो आबादी है बयालीस लाख अंठानवे हज़ार चार सौ चार है। ओके, तो इतना कुछ आपको याद रखिएगा, है ना। ये अगला प्रश्न है। देखिए छत्तीसगढ़ में अंत्योदय राशन कार्ड हेतु किस रंग के कार्ड में बना कर दिया जाता है? तो इम्पोर्टेंट प्रश्न है ये, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ऑप्शन को। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है, पीला। ओके, ध्यान दीजिए। याद रखना है कि छत्तीसगढ़ में अंत्योदय राशन कार्ड पीला रंग के कार्ड में बनाकर दिया जाता है और वहीं प्राथमिकता वाले राशन कार्ड लाल रंग, एकल निराश्रित राशन कार्ड जो है स्लेटी रंग, निःशक्त राशन कार्ड, ठीक है, ये काला रंग का, और सामान्य राशन कार्ड हेतु सफ़ेद रंग के जो है कार्ड का जो है वितरण किया जाता है, ठीक है। तो कौन से जो कार्ड है किस रंग में दिया जाता है पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है, इसको याद रखिएगा। ओके, चलिए ये अगला प्रश्न है। देखिए राज्य में क्षेत्रफल के अनुसार सर्वाधिक वनावरण किस जिले में है?
तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों इसको। और इसका जो आंसर है correct answer option number C है सरगुजा। ओके, तो याद रखिएगा दोस्तों कि छत्तीसगढ़ में जो है क्षेत्रफल के अनुसार सर्वाधिक वनावरण सरगुजा जिले में है 7110 वर्ग किलोमीटर के साथ। और वहीं याद रखना है कि दूसरा स्थान आपका बीजापुर व तीसरा स्थान दंतेवाड़ा का है। ओके, ध्यान दीजिएगा कि वहीं छत्तीसगढ़ में जो है प्रतिशत के आधार पर सर्वाधिक वनावरण नारायणपुर जिले में है दोस्तों इक्यासी दशमलव इकसठ प्रतिशत के साथ। और वही दूसरा स्थान जो है बीजापुर व तीसरा स्थान कोरिया का है। ठीक है, प्रतिशत के आधार पर ध्यान दीजिएगा, ये सब है ना इम्पोर्टेंट रहता है दोस्तों, एग्ज़ाम करीब है पीएससी, इसीलिए मैं आर्थिक सर्वेक्षण और जो इम्पोर्टेंट हो सके मैं सभी को शामिल कर रहा हूँ दोस्तों। ठीक है, चलिए देखिए निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए, ये यहाँ पर दिया गया है देखिए, और कुछ इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, ध्यान दीजिएगा, आपको सभी चीज़ के लिए दोस्तों प्रिपेयर रहना है। ओके, तो पहला देखिए पीडीएस प्रणाली कॉल सेंटर जनवरी 2008 से संचालित है। दूसरा देखिए कि राज्य में मिट्टी परीक्षण प्रयोगशाला 11 मंडियों में संचालन किया जा रहा है, संचालित किया जा रहा है। और तीसरा देखिए कि छत्तीसगढ़ का भौगोलिक वन क्षेत्रफल है ना उनसठ हज़ार आठ सौ सोलह वर्ग किलोमीटर है। चौथा देखिए कि छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम की स्थापना 22 मई 2001 को हुआ। तो आपको देना है दोस्तों उत्तर कूट के आधार पर, यहाँ पर देख लीजिएगा कूट दिया हुआ है। और इसका जो सही आंसर है देखेंगे है ना, सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी है। ठीक है, याद रखना है दोस्तों चारों जो है वो सही हैं। ओके, और एग्ज़ाम में इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, याद रखिएगा, है ना। चलिए देखते हैं, ध्यान दीजिएगा कि पीडीएस प्रणाली कॉल सेंटर जो है जनवरी 2008 से संचालित है दोस्तों। और इसका जो टोल फ्री नंबर है, है ना, अट्ठारह सौ दो सौ तैंतीस छत्तीस तिरसठ है। हम लोग कई बार इसको देख चुके हैं। और दूरभाष नंबर उन्नीस सौ सड़सठ है। ठीक है, और वहीं याद रखिएगा दोस्तों कि राज्य में जो है मिट्टी परीक्षण प्रयोगशाला 11 मंडियों में संचालित किया जा रहा है। और इसके अलावा 111 मिनी प्रशिक्षण प्रयोगशाला की स्थापना की गई है। ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ का जो है भौगोलिक वन क्षेत्रफल उनसठ हज़ार आठ सौ सोलह वर्ग किलोमीटर है और वहीं भौगोलिक वनावरण पचपन हज़ार सात सौ सत्रह वर्ग किलोमीटर है। ओके, और इसको भी याद रखना है कि छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम की जो स्थापना है 22 मई 2001 को हुआ था। ओके।